Hello everyone, this is Priyanshu Gupta here. कैसे हो आप सब? तो यार जो वीडियो होने वाली है इसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे आप Django में एक database schema को रेडी कर सकते हो और कैसे हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ Relationships को हैंडल करते हैं Django के अंदर और कौन-कौन सी फील्ड्स Django प्रोवाइड करता है, जैसे कि IntegerField हो गई, CharField हो गई या फिर Options Field हो गई, वो सारी फील्ड्स के बारे में डिस्कस करेंगे इस video में। तो फिर शुरू करते हैं इस video को। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे आप कोई भी website बना रहे हो या फिर आप internship में काम कर रहे हो फिर फ्रीलांसिंग कर रहे हो, तो कुछ भी काम करने से पहले आप एक दिमाग में एक कुछ plan रेडी करते हो, है ना। तो उस plan को रेडी करने के लिए और उसे एग्जीक्यूट करने के लिए आप कुछ स्टेप्स को फॉलो करोगे। तो वो स्टेप्स पहले तो वो स्टेप्स के बारे में डिस्कस करते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले आप एक रिक्वायरमेंट एनालिसिस करते हो। रिक्वायरमेंट एनालिसिस, इसमें आप समझते हो कि आखिर यूज़र की Requirements क्या है और आपका plan क्या क्या है, उसमें आपकी जो ऐप है या फिर आपकी website है उसमें क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, वो सब आप इस स्टेप में डिस्कस करोगे। इसके बाद आप बनाओगे user cases and user stories, जिसमें आप डिस्कस करोगे सब चीज़ें, जैसे कि मेरी website तो ये भी ये होना चाहिए, ये अगर ऐसा हो गया तो ऐसा होना चाहिए, तो वो सारे यूज़र केसेस आते हैं, ठीक है। तो आप सारे यूज़र केसेस बनाओगे उसके लिए। उसके बाद आप बनाओगे एक वर्कफ्लो। वर्कफ्लो मतलब कि पहले ये स्टेप होना चाहिए, फिर ये एक्टिविटी होनी चाहिए, फिर ये होना चाहिए। तो आप एक बेसिक सा एक फ्लो डायग्राम बनाते हो या फिर हेलो एक्टिविटी डायग्राम, वो वेरी कर सकता है आपके मॉडल के हिसाब से। ऐसे टाइप से आप एक फ्लो चार्ट टाइप का बनाते हो, यहाँ पे ऐसा हो गया या यहाँ पे कंडीशन आई तो ऐसा हो गया, तो इस टाइप से आप एक डायग्राम बनाते हो। वर्कफ्लो डिसाइड करने के बाद आप बनाते हो एक बेसिक सा wire frame, basic wire frames. इसका मतलब जो जो आपका फ्रंट एंड पे शो होना चाहिए ना सामान, वेस्ट उस टाइप में आप एक वायर फ्रेम बनाते हो। जैसे कि ये मैंने वायर फ्रेम बनाया, यहाँ पे मेरा नेव बार होना चाहिए, यहाँ मेरा साइड नेव होना चाहिए, यहाँ पे मेरा एक आइकन आएगा, यहाँ पे मेरा टेक्स्ट बॉक्स होएगा। तो इस फॉर्म में आप एक, आप ना सारी अपनी केसेस के जो आपने यूज़र केसेस बनाए हैं, सारे यूज़र केसेस के लिए आप एक वायर फ्रेम बनाओगे अपना सेपरेट सेपरेट। उसके बाद हम करेंगे Designing. Designing के लिए आप कोई भी सभी टूल यूज़ कर सकते हो, जैसे कि, अ, फिग्मा हो गया या एडोबी प्रोवाइड करता है। तो उसके बाद फिर आप डिज़ाइन करोगे अपना database schema, और database schema के अंदर आप tables बनाओगे या फिर आप इस टाइप के फॉर्म में बनाओगे, जैसे कि आपने एक यूज़र टेबल बनानी है या आप सपोज करो आपको एक स्टूडेंट टेबल बनानी है, तो आपने स्टूडेंट टेबल बनाई, ये टेबल नहीं है, इसमें मैं सारे एट्रीब्यूट्स लिखूंगा जो जो स्टूडेंट में होने चाहिए। जैसे कि अब इसका नेम होएगा, ईमेल होगा, रोल नंबर होगा और जॉइनिंग डेट होगी। फिर एक होगा आईडी, यूज़र आईडी, जो कि यूनिक होनी चाहिए, जिससे कि आप स्टूडेंट को आइडेंटिफाई कर सको। कोई एक नंबर तो होना चाहिए ना स्टूडेंट का, जिससे आप उसे आइडेंटिफाई कर सको यूनिकली। तो वो हम यूज़र आईडी के फॉर्म में देंगे, जो कि हर स्टूडेंट का यूनिक होएगा। और इसको हम प्राइमरी की भी बना सकते हैं, इसको हम प्राइमरी की भी बना सकते हैं, क्योंकि प्राइमरी की का मतलब है कि वो चीज़ यूनिक होनी चाहिए, वो भी कोई सी भी चीज़ कॉमन नहीं हो सकती दो स्टूडेंट के बीच में। तो हम ये प्राइमरी की बना सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Django में हम कैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ Relationships को हैंडल करते हैं। और हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ Relationships आखिर होती कैसी है, कैसी हैं। तो अब हम डिस्कस करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ Relationships के बारे में। सबसे पहले देखते हैं one to one relationships के बारे में। One to one relationship. अब सपोज करो कि आप एक ई कॉमर्स website बना रहे हो और उसमें एक यूज़र की टेबल बनाई है आपने और एक कार्ट की टेबल बनाई है। अब जो एक यूज़र होगा उसके पास केवल एक ही कार्ट आईडी होगी ना, मतलब एक ही कार्ट होगी ना उसके पास, और एक कार्ट जो होगी वो केवल एक ही यूज़र के पास होगी। वो जो एक कार्ट है वो केवल एक ही यूज़र पे एलोकेटेड होगी ना। ऐसा तो नहीं होगा ना कि एक जो कार्ट बनाई है हमने वो कॉमन हो दो यूज़र्स के बीच में, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। एक कार्ट मतलब एक यूज़र, या फिर एक यूज़र और उसके पास एक कार्ट, तो उसके बीच में एक रिलेशनशिप जो होगी वो one to one relationship होगी। तो जैसे कि आपने यहाँ पे यूज़र बनाया और यहाँ पे आपने कार्ट बनाई। अब user number one, user number two, user number three, अब cart number one, cart number two, cart number three. अब जो ये यूज़र होगा उसके पास केवल एक ही कार्ट होगी ना, अब उसे हम एलोकेट कर देंगे यहाँ पर। अब ये जो यूज़र है इसका जो इंस्टेंस है वन वाला, ये इसके पास एक और कार्ट नहीं हो सकती, और जो कार्ट हो गई एलोकेटेड वो ये वाली कार्ट इसके पास नहीं हो सकती। तो बेसिकली एक one to one relationship होती है ये, क्योंकि ये केवल एक पॉइंट से यहाँ पर हम दूसरे पॉइंट यहाँ पर केवल एक ही पॉइंट को ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे यहाँ पर टू से टू लिंक हो गया, थ्री से थ्री लिंक हो गया, तो ये one to one relationship कहलाई। अब हम डिस्कस करते हैं one to many relationship के बारे में या many to one relationship के बारे में। अब क्या होगा, सपोज करो कि आपने कार्ट बनाई और उसके अंदर मल्टीपल प्रोडक्ट हो सकते हैं, एक कार्ट के अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट हो सकते हैं ना, प्रोडक्ट इन कार्ट। अब यहाँ पे कार्ट है number one, cart number two, cart number three, cart number four, और यहाँ कुछ प्रोडक्ट्स हैं one two three four five six seven. और जो ये नंबर मैं डिनोट कर रहा हूँ ये यूनिक होगा, जैसे वन केवल एक ही का होएगा, टू केवल एक ही का होएगा। तो ये बेसिकली एक ये जो नंबर है ये प्रोडक्ट इन कार्ट आईडी है।
अब यहाँ पे जब आप एलोकेट करोगे इसको, अब जो फर्स्ट कार्ट है इसके अंदर फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ या फिर वन टू थ्री या फिर केवल वन, कितनी प्रोडक्ट्स हो सकते हैं इस कार्ट के अंदर, वो डिपेंड करता है यूज़र कौन कौन से चूज़ करता है प्रोडक्ट्स को कार्ट में ऐड करने के लिए। अब हम इसे एलोकेट कर सकते हैं यहाँ पर, जैसे एक यहाँ पर हो गया, एक यहाँ पर हो गया, एक यहाँ पर हो गया। और जो कार्ट नंबर टू है इसके अंदर थर्ड है, फोर है, सिक्स है, वैसे फोर के अंदर सेवन है। अब कुछ बचा नहीं है यहाँ पर, इसलिए मैं और ऐड नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, क्योंकि एक प्रोडक्ट जब ऐड हो गया कार्ट के अंदर, हम वाला ही सेम प्रोडक्ट तो ऐड कर सकते हैं, पर जो प्रोडक्ट इन कार्ट होगी ना हमारी आईडी, तो हालांकि हम एक और केस सिनेरियो देखते हैं यहाँ पर। अब सपोज करो यहाँ पर एक प्रोडक्ट टेबल है, अब हम प्रोडक्ट इन कार्ट टेबल अलग बनाएंगे और प्रोडक्ट टेबल अलग बनाएंगे, कि प्रोडक्ट टेबल के अंदर तो सारे प्रोडक्ट्स के नाम होंगे, जैसे कि इसमें कोई सा भी प्रोडक्ट रिपीट नहीं होएगा। और यहाँ पे हम नाम रखते हैं, अ, यूनिक आईडी का या फिर प्राइमरी की का नाम रखते हैं प्रोडक्ट आईडी। और प्रोडक्ट इन कार्ट जो टेबल है इसके अंदर जो यूनिक आईडी होगी हमारी वो होगी product, product in cart ID, मतलब ये प्राइमरी की है इस टेबल की और ये प्राइमरी की है इस टेबल की। अब जब हम प्रोडक्ट इन कार्ट आईडी बनाएंगे ना, जब हम प्रोडक्ट इन कार्ट बनाएंगे टेबल, तो इसके अंदर दो फील्ड्स होंगी, एक होगी कार्ट और एक होगी प्रोडक्ट, प्रोडक्ट इन कार्ट, और एक इसकी यूनिक की जो है प्रोडक्ट इन कार्ट आईडी वो होगी। तो जो एक कार्ट है, प्रोडक्ट इन कार्ट है, इन दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है वो है one to many relationship, और इसको Django में हम कहते हैं फॉरेन की। तो यहाँ पे हम रखेंगे इसको फॉरेन की। तो ये जो हमारी टेबल है ना प्रोडक्ट इन कार्ट और प्रोडक्ट, इसके बीच में क्या रिलेशनशिप होगी वो देखते हैं। यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट और यहाँ है हमारा प्रोडक्ट इन कार्ट। यहाँ पे मैं नंबर दूंगा प्रोडक्ट इन कार्ट आईडी वन टू थ्री फोर, और प्रोडक्ट है हमारे यहाँ पर वन टू थ्री। तो ये है हमारी प्रोडक्ट आईडी जो कि हमने प्राइमरी की दी थी यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर सपोज करो एक प्रोडक्ट है हमारा, अब एक प्रोडक्ट मल्टीपल कार्ट में भी हो सकता है ना। जैसे सपोज करो एक कोई ई कॉमर्स website है, उसमें एक टॉय कार है, वो एक कंपनी प्रोवाइड कर रही है टॉय कार। अब वो toy car multiple users purchase कर सकते हैं ना, ऐसा तो नहीं कि वो एक ही यूज़र परचेज कर सकता है। अब उनके पास जो उसे बेच रहा है उनके पास कुछ स्टॉक होगा, अब वो स्टॉक में से कोई एक निकाल कर वो सबको बांटेंगे ना। जैसे अब यूज़र वन को भी चाहिए, यूज़र टू को भी चाहिए, यूज़र थ्री को भी चाहिए वो टॉय कार, तो वो अपनी अपनी कार्ट में रिस्पेक्टिवली ऐड कर सकते हैं। अब जो हमारा प्रोडक्ट है वो इसके साथ भी हो सकता है, इसके साथ भी हो सकता है, इसके साथ भी हो सकता है, क्योंकि ये प्रोडक्ट जो है उस कार्ट के अंदर, मतलब कितनी भी कार्ट के अंदर हो सक-, हो सकता है ना, पर प्रोडक्ट इन कार्ट हमारा जो है वो केवल इस कार्ट के साथ स्पेसिफिक है। तो यहाँ पर भी हमारी फॉरेन की होएगी।
लेकिन हमारी ये कंडीशन होगी कि जो एक कार्ट है प्लस प्रोडक्ट है, कार्ट आईडी जो है और प्रोडक्ट आईडी जो है, जो हमने इस प्रोडक्ट इन कार्ट में हमने रिकॉर्ड बनाया है, वो सबका यूनिक होना चाहिए। क्योंकि अगर एक प्रोडक्ट जो है वो ऐड हो गया एक कार्ट के अंदर, हम वो दोबारा वही प्रोडक्ट को ऐड थोड़ी कर सकते हैं, हालांकि उसकी बस क्वांटिटी इंक्रीज होएगी। अब यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट इन कार्ट है ना टेबल, उसके अंदर एक क्वांटिटी फील्ड भी होगी। अब आप जैसे ही दोबारा उस प्रोडक्ट को ऐड करोगे, सेम प्रोडक्ट को ऐड करोगे, तो वो प्रोडक्ट ऑलरेडी कार्ट के अंदर है हमारी, है ना, तो वो केवल क्वांटिटी इंक्रीज करेगा। जैसे पहले क्वांटिटी वन थी, अब आपने वही प्रोडक्ट दोबारा ऐड किया उस कार्ट के अंदर, तो वो क्वांटिटी उसकी इंक्रीज हो जाएगी। तो हमारी प्रोडक्ट इन कार्ट टेबल कुछ इस तरह से दिखेगी। जैसे कि यहाँ पे प्रोडक्ट इन कार्ट है, यहाँ पे हमारा हो गया प्रोडक्ट इन कार्ट आईडी, यहाँ पे हो गया कार्ट आईडी, यहाँ हो गया प्रोडक्ट आईडी, यहाँ हो गया क्वांटिटी। ठीक है, अब प्रोडक्ट इन कार्ट आईडी जो होगी हमारी वो यूनिक होएगी, ये तो प्राइमरी की है हमारी। यहाँ पे सपोज कि हमने एक रिकॉर्ड बनाया वन, अब इसके अंदर कार्ट आईडी जो होगी, सपोज करो कि यूज़र वन है और उसकी जो कार्ट है वन वो हमने चूज़ करा, हम यूज़र परचेज कर रहा है, फर्स्ट यूज़र परचेज कर रहा है, तो हम यहाँ पे हमारी कार्ट आईडी बना गई। अब जो प्रोडक्ट आईडी होएगी वो होगी सपोज करो टू है, उसने सेकंड प्रोडक्ट चूज़ किया, ये हमारा टॉय कार का नंबर है, और उसकी क्वांटिटी जो हो गई थ्री हो गई, उसने तीन बार ऐड किया कार्ट के अंदर तो वो थ्री हो गई क्वांटिटी उसकी। फिर अब वही यूज़र एक और प्रोडक्ट को ऐड करता है अपने कार्ट के अंदर, तो यहाँ पे हमने हमारा सेकंड रिकॉर्ड बना। इसमें इस बार कार्ट आईडी सेम रहेगी क्योंकि वही यूज़र को चूज, वही यूज़र चूज़ कर रहा है ना वाले दूसरा प्रोडक्ट, तो कार्ट आईडी सेम रहेगी। अब लेकिन प्रोडक्ट जो है, जो प्रोडक्ट आईडी है वो चेंज हो जाएगी हमारी। अब वो हो जाएगी यहाँ पे सपोज करो उसने थर्ड चूज़ किया प्रोडक्ट हमारा, तो थर्ड चूज़ हो गया और क्वांटिटी केवल एक ही चूज़ करी उसने। अब आप देख रहे हो यहाँ पर कि जो ये वन प्लस टू था और यहाँ वन प्लस थ्री था, अब ये अलग अलग चीज़ें हैं ना, सेम तो नहीं है ना, क्योंकि cart ID plus product ID जो है हमारी दोनों मिलाकर यूनिक होना चाहिए। वन कॉमा टू और वन कॉमा थ्री दोनों मिलकर यूनिक हो गया क्योंकि सेम नहीं है ये। अब सपोज करो यूज़र थ्री ने परचेज किया कुछ, यूज़र थ्री ने कुछ परचेज किया, यहाँ पे हमारा product ID, product in cart ID जो हुआ उसका नंबर थ्री आया, कार्ट आईडी यहाँ पर थ्री थी तो थ्री आ गया। अब प्रोडक्ट आईडी, अब वो सेम प्रोडक्ट को चूज़ कर रहा है। सपोज करो उसने यहाँ पे जो टू है हमारी प्रोडक्ट, प्रोडक्ट आईडी जो हमारे यूज़र वन की कार्ट के अंदर था वही इसने भी चूज़ करा, यहाँ पे टू आ गया और क्वांटिटी उसने चूज़ करी सपोज टू। अब आप देख रहे हो यहाँ पर, यहाँ पे हमें प्रोडक्ट आईडी और इसकी प्रोडक्ट आईडी सेम है, पर अगर हम cart ID plus product ID की बात करें, वन कॉमा टू ये जो है और थ्री कॉमा टू ये दोनों डिफरेंट हैं, तो वह चीज़ हमने यूनिक सेट कर दी है। तो ये बेसिकली हमारा one to many relationship हो गया। और यहाँ पे जो कार्ट है ये भी फॉरेन की है और प्रोडक्ट है ये भी फॉरेन की है।
तो अगर आपको थोड़ी सी भी दिक्कत आ रही है, कंफ्यूजन आ रही है अगर आपको इसमें वीडियो में, तो थोड़ा सा इसको पीछे करके स्टार्टिंग से देखिए और उसको थोड़ा एनालाइज करिए और खुद को दिमाग में डालिए कि आखिर हम चाहते क्या हैं और आखिर चल क्या रहा है यहाँ पर। आप इसे थोड़ा ध्यान से देखेंगे ना तो आपको पक्का गारंटी दे रहा हूँ मैं, आपको समझ आ जाएगा। अब हम थर्ड रिलेशनशिप के बारे में बात करते हैं जो कि है मैनी टू मैनी। अब सपोज करो एक ज-, एक बंदा है, उस, उसको तीन चार इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं एक बारी में। जैसे उसके पास उसे गिटार भी आता है, उसको कैसियो भी आता है, उसको पि-, उसको पियानो भी आता है, उसको तबला भी आता है। तो यहाँ पे हमारा यूज़र और यहाँ है इंस्ट्रूमेंट्स, कैसियो, तबला, पियानो, गिटार, और भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, मैं सारे लिख नहीं रहा हूँ यहाँ पर अभी। और यहाँ है हमारा यूज़र वन, टू, थ्री, फोर। अब इस यूज़र वन को कैसियो भी आता है, तबला भी आता है और गिटार भी आता है। पर जो हमारा सेकंड है यूज़र, उसको भी कैसियो आता है, तो इसको भी हमें चूज़ करना पड़ेगा और इसको यहाँ पे भी चूज़ करना पड़ेगा पियानो, उसको पियानो भी आता है। अभी जो फोर्थ यूज़र है हमारा, इसको तबला भी आता है, इसको गिटार भी आता है। अब आप देख रहे हो यहाँ पर जो यूज़र वन है ये मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट के साथ जुड़ा हुआ है, देखो यहाँ पे जुड़ा हुआ है। तो जो यहाँ पे हमारा सिंगल है इंस्टेंस कैसियो इंस्ट्रूमेंट का, वो भी मल्टीपल यूजर्स के साथ एलोकेटेड है। जैसे कि यूज़र वन से भी जुड़ा हुआ है, यूज़र टू से भी जुड़ा हुआ है, और वैसे ही तबला जो है यूज़र वन के साथ भी जुड़ा हुआ है और यूज़र फोर के साथ भी जुड़ा हुआ है। तो बेसिकली ये मैनी टू मैनी रिलेशनशिप है, क्योंकि एक पॉइंट इस साइड से भी मल्टीपल, अ, एलोकेटेड है और यहाँ पर जो पॉइंट है वो यहाँ पर मल्टीपल एलोकेटेड है। तो इसे कहते हैं हम मैनी टू मैनी रिलेशनशिप। अब इन सब रिलेशनशिप्स को कैसे हैंडल करते हैं डाटाबेस स्कीमा में Django के अंदर, वो सब हम देखेंगे लैपटॉप पे जाकर, वो सब मैं आपको दिखाऊंगा अभी लाइव। अभी कुछ फील्ड्स के बारे में डिस्कस करते हैं हम, जैसे कि, अ, Options Field होती है। अब सपोज करो कि हमारा जो प्रोडक्ट है, मतलब जैसे सपोज करो ऑर्डर टेबल है हमारी, हमने बनाई ऑर्डर टेबल, उसके अंदर रखते हैं हम एक फील्ड स्टेटस। अब स्टेटस के अंदर कुछ ऑप्शंस हो सकते हैं, जैसे कि स्टेटस जो हो सकता है हमारा अभी इन ट्रांजिट हो सकता है कि अभी भाई इन ट्रांजिट है वो, या फिर अभी वो, अ, नॉट पैक्ड स्टेट में है कि अभी वो पैक ही नहीं हुआ। फिर आएगा वो शिप्ड हो गया, शिप्ड स्टेट, फिर आएगा डिलीवर्ड स्टेट। तो यहाँ पे स्टेटस जो फील्ड है हमारी, इसके पास कुछ ऑप्शंस हैं, कुछ फिक्स सेट ऑफ पॉइंट्स हैं जो कि अवेलेबल हैं उसके पास, जैसे कि not packed, in transit, shipped और डिलीवर्ड। एक बारी में लेकिन स्टेटस जो है वो केवल एक ही हो सकता है। अब ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि वो अगर इन ट्रांजिट है अगर हमारा ऑर्डर, वो नॉट पैक्ड स्टेट में भी हो, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। एक बारी में केवल एक ही, अ, मतलब एक बारी में केवल एक ही कंडीशन सेटिस्फाई हो सकती है, है ना, मतलब एक ही ऑप्शन चूज हो सकता है एक बारी में। तो इसे कहते हैं Options Field. और उसे कैसे हैंडल करते हैं Django के अंदर वो भी देखेंगे हम बाद में। और भी बहुत तरह की फील्ड होती हैं Django के अंदर जो कि नॉर्मल है, जैसे कि इंड फील्ड हो गई, कैर फील्ड हो गई, डेट टाइम फील्ड आती है। इंट के अंदर आप इंटीजर वैल्यू स्टोर कर सकते हो, कैर फील्ड के अंदर आप स्ट्रिंग स्टोर कर सकते हो और डेट टाइम फील्ड के अंदर आप डेट टाइम फॉर्मेट में स्टोर कर सकते हो। तो ऐसे तरह की बहुत सारी फील्ड्स होती हैं।
तो यार इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि कैसे इसको इंप्लीमेंट करेंगे Django में और कैसे इन सब Relationships. तो यार इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कैसे हम इन Relationships को हैंडल करेंगे Django के अंदर और कैसे इन सब मॉडल्स को क्रिएट करेंगे और इंप्लीमेंट करेंगे अपने Django के अंदर। और साथ ही साथ हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ फील्ड्स को और Django के एडमिन पैनल यानी कि ग्राफिक यूजर इंटरफेस को एक्सप्लोर करेंगे पूरा डीप में जाकर। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please hit the like button and do subscribe to my channel for this type of skill development and point to point videos. तो अगली बार मिलेंगे। Thank you everyone.